बावजूद इसके भारतीय जनता पार्टी ने हमेशा ही लोगों के लिए अमर्यादित शब्दों का इस्तेमाल किया है। ये वही लोग हैं जो कहा करते थे पचास करोड़ की गर्लफ्रेंड, कॉल गर्ल, हाँ, जो ये कहा करते थे कि कांग्रेस की विधवा, ये हमारे पूर्व प्रधानमंत्री के बारे में कहा करते थे कि भाई मौनी बाबा है, रेनकोट पहन के ये नहाता है। तो लगातार भारतीय जनता पार्टी के द्वारा ऐसी चीज़ें हमें सुनने को आई है। मैंने तो सिर्फ यही कहा ना कि भाई भतार चोरी करने वाली, हाँ, गोवा में बीफ चिली बेचने वाली, बियर बेचने वाली।
नमस्कार, आप News4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। भारतीय जनता पार्टी की ओर से लगातार प्रधानमंत्री narendra modi को लेकर के कहा जा रहा है कि मैं भी Modi का परिवार हूं। लालू प्रसाद यादव ने बीते समय में जनसभा को संबोधित किया जनविश्वास महारैली के माध्यम से और कहा कि प्रधानमंत्री narendra modi का कोई परिवार नहीं है, हिंदू नहीं है। अब ये कहना कि bihar की राजनीति में घमासान मचा हुआ है। स्मृति ईरानी ने जो है काफी कुछ सुनाया, चारा चोर तक लालू प्रसाद यादव को कहा। वहीं अगर बात करें इसका इसका जवाब जो है राजद की ओर से जो है चुन चुन कर स्मृति ईरानी को दिया जा रहा है। हमारे साथ बात करने के लिए हैं राजद प्रवक्ता sarika paswan और इनका एक शब्द जो है काफी देखा जाए तो राजनीति में तहलका मचा दिया है। क्या आपने ऐसा भाषा का, कौन सी ऐसी भाषा का प्रयोग आपने किया स्मृति ईरानी को लेकर के और इसकी जरूरत क्यों आन पड़ी?
देखिए वंदना जी, सबसे पहले तो मैंने किसी का नाम नहीं लिया और दूसरी बात, हम वो बिहारी हैं, वो हर एक बिहारी के अंदर एक क्रांतिकारी खून दौड़ रहा होता है। आपको भी पता है कि भारत की आज़ादी की जो शंखनाद है वो bihar की धरती से हुई थी और तमाम जो चीज़ें हैं bihar के जनता के बीच में है, राजनीति राजनीतिक हो चाहे अन्य भी हो, हम लोग लवरेज हैं उससे और हम जानते हैं ईंट का जवाब पत्थर से देना।
हम्म।
और मैंने तो यही कहा ना, मैंने तो यही कहा ना भाई, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष को अगर कोई अमर्यादित शब्दों से संबोधित करेगा तो उस, मैं बोली, मैं बता रही हूँ आपको, अगर हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जो सामाजिक न्याय के पुरोधा माने जाते हैं, जो गरीबों के दिलों में बसते हैं, जिन्होंने दलितों के लिए, वंचितों के लिए, शोषितों के लिए जो काम किया है, वो आज जाके आप देख लीजिए।
क्या था मामला, क्या था, क्या कौन सी भाषा का प्रयोग किया गया?
आप bihar के कोने-कोने में घूमिए, स्लम एरियाज में जाइए, उन गरीबों से पूछिए कि कौन है आपका हिमायती, किस तरीके से महिलाओं के लिए भी आपको पता है माहवारी के लिए दो दिनों की स्पेशल छुट्टी का भी ग्रांट जो है ना, इसी राष्ट्रीय जनता दल के सरकार के समय में हुआ था।
हम्म। हम्म।
तो हमारी सरकार तो समानता और स्वतंत्रता में विश्वास करती है, लोकतंत्र और संविधान में विश्वास करती है और कोर्ट और कानून, कचहरी, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट है, है ना।
हम्म। हम्म।
बावजूद इसके भारतीय जनता पार्टी ने हमेशा ही लोगों के लिए अमर्यादित शब्दों का इस्तेमाल किया है।
हम्म।
ये वही लोग हैं जो कहा करते थे पचास करोड़ की गर्लफ्रेंड, कॉल गर्ल, हाँ, जो ये कहा करते थे कि कांग्रेस की विधवा, ये हमारे पूर्व प्रधानमंत्री के बारे में कहा करते थे कि भाई मौनी बाबा है, रेनकोट पहन के ये नहाता है। तो लगातार भारतीय जनता पार्टी के द्वारा ऐसी चीज़ें हमें सुनने को आई है। मैंने तो सिर्फ यही कहा ना कि भाई भतार चोरी करने वाली, हाँ, गोवा में बीफ चिली बेचने वाली, बियर बेचने वाली, ऐसे मैंने संबोध को कौन है वो लोग भाई? कौन है? आप इसको अपने ऊपर ले पाती हैं क्या? नहीं ना ले पाती हैं वंदना। तो जो लोग कर रहे हैं वो अपने ऊपर ले रहे हैं। मैंने तो बहुत सीधे से बात की और मैं कहती हूँ फेमिनिज्म के पीछे ओट में खड़े होकर के महिलाएँ जब इस तरह का अमर्यादित बयान देती हैं तो उनके लिए bihar में हम हैं हम हैं जो उनके, उनको जवाब देंगे निश्चित रूप से। आपको इसके लिए अधिकार नहीं मिला है कि आप किसको अपमानित करें और अगर आप अपमानित जैसे शब्दों का इस्तेमाल करेंगे तो आपको उसी रूप में आपको जवाब दिया जाएगा।
लेकिन एक सवाल यह भी है कि आप बहुत सूझबूझ वाली महिला हैं और ख़ास तौर पर देखा जाए तो आप एक ऐसे समाज से भी आती हैं और उन समाज समाज में बहुत कम महिलाएँ जो होती हैं जो कि मतलब इतना फ्रिक्वेंटली बात को रख पाती हैं और या फिर किसी क्या आपने जिस शब्द का प्रयोग किया है वह सही है? इसके जगह क्या लग रहा था कि कोई दूसरा शब्द भी प्रयोग किया जा सकता था?
नहीं नहीं, बिल्कुल सही शब्द है, बिल्कुल सही शब्द है। हमारे तो भोजपुरी में <laughs> भतारपति को कहते हैं और जिसने पति की चोरी किसी की की, जिसने किसी के परिवार की चोरी की, जिसने किसी के भतार की चोरी की, मैं तो पाँच बार कह रही हूँ ना, क्योंकि एक तो ये तो बहुत ही मतलब हमारे भोजपुरी में बहुत आम भाषा है ये, हम बोलते हैं इसको। अब किसी को बुरा लगा, उन्होंने किस तर्ज में लिया, चोर की दाढ़ी में तिनका होता है हाँ होता है ना भाई, उसी बात में उन्होंने कहा। और ये जो परिवारवाद पे कहते हैं, दूसरे के परिवार पे, दूसरे की बेटियों पे, दूसरे के बेटों पे लगातार ये प्रहार करते हैं, तब इनकी मर्यादा कहाँ चली जाती है? तब ये क्यों नहीं सोच के बोलते हैं? यही स्मृति ईरानी जो थी कल तक जब बलात्कार हो जाया करता था तो विपक्षी के लोगों को चूड़ियाँ भेजा करती थी और आज इनके सांसदों के द्वारा महिला खिलाड़ियों की छाती को छुआ जा रहा है, हाँ, उनको मोलेस्ट किया जा रहा है, तब इनके मुँह से एक शब्द नहीं निकलते हैं। और ये narendra modi जी जो कहते हैं कि 140 करोड़ जनता हमारा परिवार है, तो इस narendra modi जी की बेटी का हाथरस में बलात्कार होकर के अपमान दिन दहाड़े जला दिया गया था। narendra modi जी की बेटी थी वो, वंदना जी, narendra modi जी की बेटी थी जिसको कि हाथरस में बलात्कार करके जलाया गया, आपको पता है? तब कहाँ थे ये? narendra modi जी की बहन को मणिपुर में नंगा घुमाया गया सड़कों पे, उनके शरीर से छेड़खानी की गई, narendra modi जी की बहन थी वो, तब कहाँ गए वो? narendra modi जी का भाई था जो अभी गुजरात में घोड़ी चढ़ने के लिए उसको उतार करके मारा गया है, तब कहाँ थे? प्रोपेगेंडा करते हैं आ? आप लोगों की भावनाओं के साथ खिलवाड़ करते हैं आ? मैं तो पूछती हूँ, कहाँ है आपकी पत्नी? चिल्लाइए मंचों पे से कि कौन है मेरी पत्नी, कहें अंधभक्त कि मैं हूं आपकी पत्नी। मैं तो कहती हूं, क्या इसमें क्या गलत मैंने कहा? आप राजनीतिक मंचों पे कभी धर्म का, कभी जात का, कभी महिला का इस्तेमाल कर रहे हैं आ? और लोगों को बेवकूफ बनाने का काम कर रहे हैं। हमारे देश के
लेकिन भाषाई तौर पर राजनीति में एक ख्याल है उसमें
देखिए, भाषाई गरिमा का हमेशा से ही जो कहते हैं भारतीय जनता पार्टी ने उसको नीचे गिराया है। भारतीय जनता पार्टी से ज़्यादा मुझे नहीं लगता है भाषा भाषाई गरिमा को किसी ने आहत किया हो, और मुझे लगता है कि ऐसे लोगों को ऐसे ही भाषा में हम जवाब देंगे तभी उनको समझ में आएगा।
आगे भी आपका ये कंटिन्यू जारी रहेगा।
अगर वो अपनी आदतों से बाज नहीं आए तो निश्चित रूप से।
बहुत बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। तो आपने सुना कि क्या कुछ कहना था sarika paswan का, राजद प्रवक्ता हैं और बेबाकी से अपनी बातों को रखती हैं। हालांकि एक सवाल और एक जवाब जो है काफ़ी इन दिनों वायरल हो रहा है, फिर भी sarika paswan ने कहा कि हम अगर, आ, हमारी अगर ज़रूरत पड़ी तो हम ऐसे भाषा और ऐसे शब्दों का प्रयोग किया करेंगे। इस पर बस इतना ही, बने रहिए news4nation के साथ। धन्यवाद।